नमस्कार दोस्तों, study with Pawan Pradeep में आप सब लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज चर्चा की जाएगी कक्षा छः पृथ्वी हमारा आवास के पाठ नंबर छः। पाठ का शीर्षक है Prithvi ke Pramukh Sthal roop। Prithvi के प्रमुख स्थल रूपों के बारे में हमने जाना था। हाँ, आपको इससे पहले एक चीज़ बता दूं कि जो हमने ज्वालामुखी पर्वत के उदाहरण पढ़े थे उसके बारे में बताऊंगा। माउंट किलिमंजारो अफ्रीका महाद्वीप में था और फ्यूजियामा जो ज्वालामुखी है वह जापान में है। आप याद रखेंगे कि किलिमंजारो, माउंट किलिमंजारो अफ्रीका में और फ्यूजियामा जापान में है। ये ज्वालामुखी पर्वत के उदाहरण थे। शायद मैं वहाँ पर पाठ के चर्चा के दौरान कहीं फ्यूजियामा जापान के बदले कुछ और ना कह दिया हूँ, इसलिए आप याद रखेंगे माउंट किलिमंजारो अफ्रीका एवं फ्यूजियामा जापान में है। आइए चर्चा शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि हमारे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से 6, 7, 8 के प्रत्येक पाठ पर चर्चा की जाती है और साथ ही उसके प्रश्न उत्तरों पर भी चर्चा की जाती है। आइए आज कक्षा छः के पाठ छः Prithvi ke Pramukh Sthal roopon के बारे में जो प्रश्न उत्तर दिए गए हैं उस पर चर्चा करते हैं। पहला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। प्रमुख स्थल रूप कौन-कौन से हैं? प्रमुख स्थल रूप मतलब स्थल कौन-कौन से दिखाई देते हैं? पर्वत है, पठार है, मैदान है, ये सब क्या है? प्रमुख स्थल रूप हैं। आगे हम चर्चा करें पर्वत एवं पठार में क्या अंतर है। पर्वत का शिखर छोटा तथा आधार चौड़ा होता है या नहीं, इस टाइप से पर्वत होता है, शिखर कम चौड़ा होता है उसका और ऊंचा ज़्यादा होता है, जबकि आधार चौड़ा होता है। जबकि पठार ऊपरी भाग मेज के समान सपाट तथा आसपास के क्षेत्र अधिक उठा हुआ होता है। पठार बिल्कुल ऐसे ही उठा हुआ होता है और ऊपरी हिस्सा भी क्या होता है, समतल होता है। पर्वत का उदाहरण हिमालय पर्वत है और पठार का उदाहरण दक्कन का पठार है। आगे हम चर्चा करें प्रश्न नंबर तीन पर, पर्वतों के विभिन्न प्रकार कौन-कौन से हैं। हमने पाठ में चर्चा के दौरान तीन प्रकार के पर्वतों का अध्ययन किया था, बलित पर्वत, भ्रंशोत्थ पर्वत, ज्वालामुखी पर्वत। बलित पर्वत में हमने हिमालय, रॉकी और आप्लेशियन अन्य पर्वतों के नाम पढ़े थे। वैसे ही भ्रंशोत्थ पर्वत में हमने देखा था कि ये पर्वत आपके उत्खंडित पर्वत कहलाते हैं, हॉस्ट पर्वत कहलाते हैं, जहाँ पर उठ जाते हैं और जहाँ पर बैठ जाते हैं द्रोणिका भ्रंश कहलाते हैं। इस प्रकार के पर्वतों का उदाहरण अगर हम देखें, यूरोप में राइन घाटी में इस प्रकार के पर्वत मिलते हैं, जबकि ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण अभी हम बता चुके हैं। अफ्रीका में माउंट किलिमंजारो तथा जापान में फ्यूजियामा इस प्रकार के महत्वपूर्ण पर्वत है। अगला प्रश्न देखें, मनुष्यों के लिए पर्वत किस प्रकार उपयोगी हैं? मनुष्यों के लिए पर्वत निम्न प्रकार से उपयोगी हैं। आप देख सकते हैं किस प्रकार से उपयोगी हैं। नंबर एक, नंबर एक आप देखेंगे यहाँ पर पर्वत जल के संग्राहक होते हैं और नदियों का स्रोत पर्वतों में स्थित हिमानी से होता है। उसके बाद हम देखें यहाँ पर पर्वतों से प्राप्त जल द्वारा बिजली उत्पन्न की जाती है और साथ ही साथ पर्वतों से जल सिंचाई तथा पीने के लिए प्रयोग किया जाता है। जल जो है सिंचाई तथा पीने के लिए उपयोग किया जाता है, जो पर्वतों से नदियाँ आती हैं और पर्वतों में अलग अलग प्रकार की वनस्पतियाँ एवं जीव जंतु पाए जाते हैं। पर्वत पर्यटन को भी क्या देते हैं, बढ़ावा देते हैं। अगला प्रश्न है, मैदानों का निर्माण किस प्रकार हुआ है? नदियों एवं उनकी सहायक नदियों द्वारा मैदान बने हैं। नदियों पर्वतों के ढालों पर नीचे की ओर बहती हैं तथा उन्हें अपरदित करती हैं, अपने आसपास के क्षेत्र को, अवसाद को बहा करके ले आती है, कंकड़ पत्थर बालू ये सब चीज़ें। और जब वह मैदानी क्षेत्र में जाती है तो वह क्या हो जाती है, उसकी गति धीमी हो जाती है और वह इन सब चीज़ों को बहाने में असमर्थ हो जाती है। और क्या होता है कि ये वहीं पर रुक जाते हैं, जिससे मैदानों का क्या हुआ है, निर्माण हुआ है। यहाँ पर देखें हम, नदियों द्वारा या उनकी सहायक नदियों द्वारा मैदान बने हैं। नदियों पर्वतों के ढालों से नीचे की ओर बहती है तथा उन्हें अपरदित कर देती है। अपरदित पदार्थों को अपने साथ आगे की ओर ले जाती है और अपने साथ ढोए जाने वाले पदार्थों जैसे पत्थर, बालू, सिल्ट तथा सिल्ट को एक घाटियों में निक्षेपित कर देती हैं। इन्हीं निक्षेप से मैदान का निर्माण होता है। आइए अगला प्रश्न देखें, नदियों द्वारा निर्मित मैदान अधिक जनसंख्या वाले हैं या नहीं? नदियों द्वारा निर्मित मैदान सघन जनसंख्या वाले होते हैं, क्यों?
मैदान बहुत ही उपजाऊ होते हैं। यहाँ परिवहन साधनों का निर्माण करना आसान होता है, इसीलिए ये मैदान विश्व के सबसे अधिक जनसंख्या वाले भाग होते हैं। पाठ में चर्चा के दौरान पढ़ा था हमने कि मैदानों में ही विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या निवास करती है और भारत की भी सर्वाधिक जनसंख्या मैदानों में ही निवास करती है। अगला प्रश्न, पर्वतों में जनसंख्या को कम, पर्वतों में जनसंख्या कम होती है क्यों? कठोर जलवायु होने के कारण पर्वतीय क्षेत्र में बहुत कम लोग निवास करते हैं। पर्वतों का धरातल खड़ी ढाल वाला होता है तथा कृषि योग्य भूमि की क्या होती है, यहाँ पर कमी होती है, इसीलिए यहाँ पर लोग कम रहते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, सही के सामने सही का चिन्ह लगाना है। पर्वत पठारों से भिन्न होते हैं, ऊंचाई में, ढाल में, अभिमुखता में। तो ये पर्वत जो होते हैं पठारों से ऊंचाई में भिन्न होते हैं। और अगला प्रश्न है यहाँ पर, हिमानी कहाँ पाई जाती है? मतलब हिम नदियाँ कहाँ से निकलती हैं? हम ये भी कह सकते हैं पर्वतों से, मैदानों से या पठारों से। पर्वतों से हिमानी या नहीं हिम नदियाँ, बर्फ से संबंधित जो भी चीज़ें हैं वो पर्वतों पर ही होती है। अगला प्रश्न है, दक्कन का पठार कहाँ स्थित है? केन्या में, ऑस्ट्रेलिया में, भारत में। भारत के महाराष्ट्र, कर्नाटक इस क्षेत्र को दक्कन का पठार कहा जाता है, इसीलिए इसका सही उत्तर होगा भारत। अगला प्रश्न है, यांगसे नदी कहाँ बहती है? दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया या चीन? पाठ के दौरान हमने देखा था कि यांगसे नदी चीन में बहती है। अगला प्रश्न देखें हम, यूरोप की एक महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला है एंडीज, आल्प्स या रॉकीज। एंडीज देखें हम दक्षिणी अमेरिका में है, आल्प्स यूरोप में है। आल्प्स, आल्प्स कहें या इसे आल्प्स भी आप कह सकते हैं। आल्प्स, आल्प्स पर्वत कहाँ पर है? आल्प्स पर्वत है आपका यूरोप में, जबकि रॉकीज उत्तरी अमेरिका एवं एंडीज दक्षिणी अमेरिका में स्थित है। ये इसके सारे उत्तर थे, आप देख सकते हैं पाँच के पाँच प्रश्नों के उत्तर। अगला प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। पहला प्रश्न है, समतल भूमि वाले विस्तृत मैदान, विस्तृत क्षेत्र को क्या कहते हैं? मैदान कहते हैं। विस्तृत क्षेत्र को क्या कहा जाता है? मैदान कहा जाता है। यहाँ पर पहले में आप मैदान भरेंगे, उसके बाद हिमालय एवं आल्प पर्वत डॉट डॉट पर्वतों के उदाहरण हैं। हिमालय है, आल्पस है, आल्प्स है, ये सब बलित पर्वतों के उदाहरण हैं। अगला प्रश्न है, डॉट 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 क्षेत्रों में खनिजों की प्रचुरता होती है। पठार वाले क्षेत्रों में क्या होती है? खनिजों की प्रचुरता होती है पठारों में। उसके बाद अगला प्रश्न है, डॉट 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 पर्वतों का एक क्रम है। पर्वतों का क्रम देखें तो श्रृंखला एक पर्वतों का क्या होती है, क्रम होती है। मतलब जब बहुत सारे श्रृंखलाएँ ऐसी होती हैं तो वो एक पर्वतों का क्या होता है, क्रम होता है। अगला प्रश्न देखें हम यहाँ पर, डॉट डॉट क्षेत्र कृषि के लिए सबसे अधिक उत्पादक क्षेत्र है। मैदान क्या होते हैं आपके कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होते हैं या उपजाऊ होते हैं। ये इसके आंसर थे, आप देख सकते हैं और अपने पाठ्य पुस्तक या नहीं कॉपी में लिख सकते हैं, नोटबुक में नोट कर सकते हैं सात छः वाले। और साथ ही साथ आपको एक और प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, आपके राज्य में किस प्रकार के स्थल रूप पाए जाते हैं। इस अध्याय में पर बताइए कि वे स्थल रूप लोगों के लिए किस प्रकार उपयोगी हैं। आप देख सकते हैं हम उत्तराखंड में रहते हैं और यहाँ पर पर्वतीय क्षेत्र अधिक है, हम पर्वतों में ही रहते हैं। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें उपयोगी होती हैं, जैसे यहाँ पर यहाँ की लकड़ी है और जंगलों में मिलने वाले फल हैं आदि कई प्रकार की औषधियाँ हैं जो यहाँ पर प्रचुर मात्रा में मिलती हैं और काफ़ी लाभदायक होते हैं मनुष्य के स्वास्थ्य के लिए। ये सब चीज़ें आप लिख सकते हैं। उसके बाद है विश्व के मानचित्र पर दर्शाना है हिमालय, रॉकीज, एंडीज और पठार में तिब्बत का पठार देखें हम कहाँ कहाँ पर कौन से पर्वत यहाँ पर हैं। आप देख सकते हैं रॉकीज पर्वत यहाँ पर है उत्तरी अमेरिका में, एंडीज पर्वत दक्षिणी अमेरिका में है, हिमालय पर्वत यहाँ भारत और नेपाल और यहाँ म्यांमार की ओर है और तिब्बत का पठार है, तिब्बत में है आपका जो पठार दिया गया है कर्क रेखा, यहाँ पर विषुवत रेखा और सबसे नीचे होगा आपका मकर रेखा। ये रेखाओं का भी ध्यान आप रखेंगे। ये थी आज की चर्चा। अगर आपको अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि विद्याधन एक ऐसा धन है दोस्तों जो जिसको हम जितना ज़्यादा बांटेंगे तो हमारे पास उतना ही ज़्यादा आता है। इसलिए अपने दोस्तों की मदद कीजिए। जय हिंद, जय भारत।